अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel food lover के किचन में एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ chicken kofty लेके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मुझे ingredients चाहिए होंगे, ये मैंने boneless chicken लिया है तकरीबन एक पाव, और मसाले जो मैंने लिया है 1 tbl Dania powder, half tea spoon garam masala, 1 tbl black pepper और 4 से 5 हरी मिर्चें, 1 tbl नमक और ये लहसुन और ये एक प्याज लिया है जिसको मैंने बड़ा बड़ा काट। और अब ब्लेंडर में हम ये सारी चीज़ें डालकर इनको ब्लेंड कर देंगे, इनका कीमा बना देंगे। और ये मैं डाल रही हूँ 1 tbl के करीब soya sauce. और अब मैं ब्लेंडर चलाऊँगी और इनका कीमा बना लेंगे।
तो अब तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल का आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और मैं आपके साथ मज़े मज़े की रेसिपीज़ शेयर करती रहूँ।
बहुत ही लो बजट में आपके बन जाएंगे कोफ्ते, जहाँ से आप बाज़ार से इतने महंगे डब्बे लाते हैं और इसका टेस्ट भी बिल्कुल सेम आपको ऐसा ही मिलेगा। तो हम चिकन लाते रहते हैं, उससे अगर आप boneless chicken अलग करते, ब्रेस्ट का जो पीस होता है उससे बना के रखते तो आराम से आपके 16 से 15 सोलह कोफ्ते बन जाएंगे।
अब मैं थोड़ा सा इसको मिक्स करूँगी और फिर दोबारा इसको मैं चला दूँगी थोड़ा सा, ताकि जो नीचे इसके मसाले हैं वो मिक्स हो जाए। और मज़ीद थोड़ा सा मैं अब इसको दोबारा ब्लेंड करूँगी। तो ये हो गया और इसको मैं निकाल रही हूँ। निकाल के मैं अब इसको थोड़ा सा मिक्स करूँगी, जो मज़ीद इसमें मसाले हैं वो मिक्स हो जाए और फिर मैं इसके कोफ्ते बना दूँगी। तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को शेयर किया करें और लाइक किया करें वीडियोस को। इस तरह मैं कोफ्ते बना रही हूँ गोल गोल, आप चाहे तो छोटे साइज़ के बना लें या बड़े।
तो लो जी, हमारे कोफ्ते रेडी हो गए। ये एक पाव चिकन मैं लिया था, तकरीबन पंद्रह कोफ्ते इसके बन गए इससे। तो अगला जो स्टेप है मैं आपको दिखाऊंगी कि अब अगले स्टेप में हमने क्या करना है। हमने पानी लेना है और इसको बॉईल करके इस कोफ्तों को हम थोड़ा सा एक जोश देंगे, इसके कलर चेंज हो जाए, वाइट कलर हो जाए तो फिर हम इसको निकाल लेंगे। इससे क्या होगा, जो अब हम इसको फ्राई करेंगे तो हमारे कोफ्ते टूटेंगे नहीं और इसको आप फ्रीज़ करेंगे तो भी ये ख़राब नहीं होंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये मैं इस पानी में डाल रही हूँ, गर्म पानी में। तो इस तरह से मैंने सारे कोफ्ते डाल दिए पानी में, एक साथ ही मैंने डाल दिया। आप चाहे तो थोड़े थोड़े करके आधे पहले डाल दें, फिर उसके बाद और बाकी डाल दें। जब ये एक साइड से हो जाए इसका कलर चेंज, तो फिर मैं इसके साइड टर्न कर दूंगी। तो ये देखिए, अब मैं इसके साइड टर्न कर रही हूँ और ये वाइट कलर हो जाएगा इसका। और बस थोड़ा सा मैं और करूँगी, फिर इसको मैं निकाल के जो अगला स्टेप है वो करूँगी। ये देख लें, इस तरह कलर होगा। अब मैं पैन में ऑयल गरम कर रही हूँ और इसमें हम कोफ्तों को फ्राई करेंगे। अब ऑयल चेक करते हैं गर्म है कि नहीं, और इसके बाद मैं इसमें कोफ्ते डाल के इसको फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। और इसके बाद चाहे आप इसको फ्रीज़ करें और या आप साथ ही इसका तड़का बना लें। इस तरह से मैंने छः कोफ्ते डाले और इसको मैं फ्राई कर रही हूँ, बाकी के बाद में करूँगी। जितनी इसमें जगह है आप वो उतने ही डाल के फ्राई करें। और आप इसको बॉईल करेंगे तो ये बिल्कुल भी हंड्रेड परसेंट नहीं टूटेंगे।
अब मैंने इसके साइड टर्न कर दिए और दूसरे साइड से मैं इसको फ्राई करूँगी। आप एक अब देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसको और अब मैं इसको निकाल देती हूँ। और अब मैं बाकी के फ्राई करूँगी। और अब इसका मसाला तैयार करते हैं। तो मैंने लिए चार टमाटर और इसमें मैंने हरी मिर्चें काट लिए, चार से पाँच, जितना आप स्पाइसी लेना चाहें। और अब मैं इसको फ्राई करूँगी और मसाले डालूँगी। ये मैंने वन tbl spoon करीब लहसुन अदरक पेस्ट डाला है और इसको थोड़ा सा मिक्स करूँगी। और ये मैंने उसी ऑयल में आ, मसाला इसका बना रही हूँ जिसमें मैंने कोफ्ते फ्राई किए थे। उसकी उसका जो जायका है वो इसमें आएगा। मैं मैंने मसाला डाला है हल्दी और हल्दी धनिया और लाल मिर्च पाउडर मिक्स करके ये मैंने एक मसाला बनाया है, तो मैंने इसको डाल दिया इसमें। और जब तक टमाटर गल नहीं जाते तब तक हम इसको बनाए भुनेंगे। और ये मैं नमक डाल रही हूँ क्योंकि कोफ्तों में भी मैंने नमक डाला था, तो इसमें मैं थोड़ा सा कम डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर पाउडर नहीं सॉरी पाउडर मैंने मसाले में ऐड किया था। और ये चिली जो दड़ा मिर्च होती है वो। तो ये मसाला भी तैयार हो गया। अब मैं इसमें कोफ्ते डाल के मिक्स करके थोड़ा सा इसको भुनूँगी और एक एक कप गर्म पानी मैं इसमें डाल लूँगी ताकि इसमें ग्रेवी बन जाए। आप वो पानी भी ले सकते हैं जिसमें हमने कोफ्तों को बॉईल किया था, वो भी डाल सकते हैं।
बस पाँच मिनट तक मैं इसको भूनूंगी, जब तक इसका ऑयल ऊपर नहीं आ जाता तब तक हम इसको। तो ये बिल्कुल रेडी है और मैं इसको डिश आउट करती हूँ। तो वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। बहुत ही मज़े की ये रेसिपी हमारी बन के तैयार है, जिसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त है। तो अपनी याद रखें, अपना ख्याल रखें।
दुआओं में।
अल्लाह हाफ़िज़।